अब हाथों को धोने का क्या महत्व होता है, ये मुझे आपको अलग से बताने की जरूरत नहीं है, पर जहां तक बात आती है आपके हाथों को धोने की, तो आप इस्तेमाल करते हो wash basin का। और ये जो wash basin है इनमें बहुत सारे टाइप्स आने लगे हैं और तो और बहुत सारी डिजाइन अवेलेबल होती है और अलग-अलग मटेरियल से इन्हें बनाया जाता है। तो यहाँ पर सवाल ये आ जाता है कि जब घर के लिए wash basin सिलेक्ट करना होता है तो कौन सा wash basin आपको सिलेक्ट करना चाहिए। फिर चाहे आप अपने bathroom के अंदर wash basin लगवाए या फिर bathroom के बाहर wash basin लगवाए, अगर आप अच्छा wash basin अपने घर के अंदर लगवाते हो तो डेफिनेटली इससे आपके घर का लुक जो है वो एक स्टेप आगे चला जाता है। तो इन wash basin को लगवाने से पहले ये जान लेते हैं कि आखिर wash basin के कौन-कौन से टाइप होते हैं। तो पहला टाइप है फुल पेडेस्टियल, दूसरा हाफ पेडेस्टियल, तीसरा टेबल टॉप माउंटेड बेसिन, चौथा है wall mounted बेसिन, पांचवा अंडर काउंटर बेसिन और छठा corner wash basin. अब ये कॉमन छह टाइप होते हैं wash basin के। अब यहाँ पर जो फुल पेडेस्टियल wash basin है, जैसा कि आप अगले इमेज में देख रहे हैं, यहाँ पर बेसिन के नीचे एक वर्टिकल मेंबर होता है। अब इस वर्टिकल मेंबर का फायदा यह होता है कि एक टाइप का सपोर्ट जो है ये आपके बेसिन को प्रोवाइड करता है और जो बेसिन में वेस्ट वाटर के लिए आउटलेट पाइप निकाला जाता है तो उसे हाइड करने का काम भी ये वर्टिकल मेंबर करता है। उसी तरह से जो half pedestal wash basin होता है वहां पर ये जो वर्टिकल मेंबर है ये सिर्फ आधा होता है, जैसा कि आप यहाँ पर अगले इमेज में देख रहे हो। अब ये जो फुल पेडेस्टियल या फिर half pedestal wash basin होते हैं, इनका फायदा ये होता है कि जहां पर जगह की कमी है वहां पर इन बेसिन को लगाना सही होता है। और दूसरी चीज, इन्हें क्लीन करना भी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है, यानी कि क्लीनिंग के लिए आपको ज्यादा तकलीफ नहीं होती है और इन बेसिन का कॉस्ट भी ज्यादा नहीं होता है। और ये जो फुल पेडेस्टियल या फिर half pedestal wash basin होते हैं, इनके कुछ डिसएडवांटेज होते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये जो वर्टिकल मेंबर होता है इसकी वजह से वैनिटी के लिए ज्यादा स्पेस आपको नीचे नहीं मिल पाती है, यानी कि आपको स्टोरेज की थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। नेक्स्ट है table top mounted wash basin. तो ये जो बेसिन होते हैं इनका सबसे पहला एडवांटेज ये आ जाता है कि ये आपके बेसिन के एरिया को एक मॉडर्न लुक देते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, table top mounted wash basin में आपको बहुत सारे प्रकार की डिजाइन अवेलेबल होती है और इनका लुक भी बहुत ही अच्छा दिखाई देता है। ये जो बेसिन होते हैं ये आपके काउंटर के ऊपर फिट किए जाते हैं और यहाँ पर इंस्टॉलेशन भी बहुत ही आसान होता है। और ये जो बेसिन होते हैं ये काउंटर के ऊपर फिट किए जाता है, इस वजह से उन्हें एक फर्म बेस मिल पाता है। और इन बेसिन की वजह से आपको वैनिटी के लिए नीचे की तरफ अच्छी खासी स्पेस मिल पाती है, जहां पर आप अच्छा खासा स्टोरेज भी कर पाते हो। और रही बात table top mounted wash basin के डिसएडवांटेज की, तो यहाँ पर पहला डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि बाकी wash basin की तुलना में इनका कॉस्ट जो है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है। और ये जो table top mounted wash basin होते हैं यहाँ पर आपको लॉन्ग बॉडी फॉसेट का ही इस्तेमाल करना पड़ता है, जिससे कि अगेन थोड़ा सा कॉस्ट जो है वो बढ़ जाता है। और अगली चीज, जहां पर ये wash basin काउंटर से कनेक्ट होते हैं वहां पर हमेशा दाग धब्बे छूट जाते हैं, क्योंकि वहां पर क्लीनिंग करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो यहाँ पर थोड़ी सी क्लीनिंग की समस्या होती है। पर अगर आप थोड़े से पैसे ज्यादा खर्च करने के लिए तैयार हो और अच्छा लुक चाहते हो तो डेफिनेटली आपके लिए रिकमेंडेबल है Table top mounted wash basin. चलिए अब हम नेक्स्ट wash basin के बारे में बात करते हैं, जो कि है wall mounted wash basin. अब इस wash basin को कौन नहीं पहचानता, आपने बहुत सारे जगह पर इस wash basin को देखा होगा, जैसे कि आपका घर, hospital, school building, bus stop, private office, government office, ऐसे बहुत सारे जगह पर आपने इस wash basin को जरूर देखा होगा। और क्यों ना देखे, इसके एडवांटेज की वजह से बहुत सारे जगह पर लोग इसे लगवाना पसंद करते हैं। तो क्या है इसका सबसे पहला एडवांटेज? तो यहाँ पर सबसे पहला एडवांटेज आ जाता है कि इसका कॉस्ट बाकी सभी बेसिन की तुलना में इस wash basin का जो कॉस्ट है वो सबसे कम होता है। कम दाम में आपको अच्छे क्वालिटी का wash basin डेफिनेटली मिल सकता है। अब ये पेडेस्टियल से भी सस्ता होने का कारण ये होता है कि पेडेस्टियल में जैसे वर्टिकल मेंबर होता है, ऐसा वर्टिकल मेंबर इसमें नहीं होता है, तो इस चीज की वजह से भी कॉस्ट जो है वो सेव हो जाता है। दूसरा एडवांटेज यहाँ पर यह आ जाता है कि ये इजी टू इंस्टॉल होता है। बाकी wash basin की तुलना में इसे फिक्स करना बहुत ही आसान होता है। ब्रैकेट या फिर फास्टनर की मदद से इसे वॉल के ऊपर माउंट किया जाता है। इस वजह से जो इंस्टॉलेशन चार्ज है वो भी कम होता है। और ये जो wall mounted wash basin होते हैं, इन्हें क्लीनिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है, तो ये भी एक बड़ा एडवांटेज इन wash basin के साथ आ जाता है। और नॉर्मल फॉसेट का इस्तेमाल आप इन wash basin के ऊपर आराम के साथ कर सकते हो, तो इस वजह से टैप के ऊपर जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है वो भी सेव हो जाता है। और ये wash basin आपको बहुत सारे साइज में अवेलेबल होते हैं। जगह अगर आपके पास बहुत ही कम है तो वहां पर भी आप आराम के साथ इन wash basin का इस्तेमाल कर सकते हो। तो इतने सब एडवांटेज गिनवाने के बाद बारी आती है डिसएडवांटेज की। तो यहाँ पर इस wash basin के साथ सबसे मेन डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि इसका लुक जो है वो बहुत ही कॉमन है और बहुत ही सिंपल है। अब आजकल लोगों को थोड़ा सा नया और मॉडर्न लुक चाहिए अपने बेसिन के लिए, तो वहां पर ये जो बेसिन है वो थोड़े से कम पड़ते हैं। हालांकि इनमें भी अलग-अलग डिजाइन जो है वो मार्केट में आने लगे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर अगले इमेज में देख सकते हो। नेक्स्ट टाइप के बेसिन के बारे में बात करते हैं जो कि है under counter wash basin. नाम के ही तरह ये काउंटर के नीचे की तरफ होते हैं, तो जाहिर सी बात है इस तरह के बेसिन को लगवाने के लिए आपको काउंटर की आवश्यकता होती ही है। अब अगर हम इन under counter wash basin के एडवांटेज की बात करें तो यहाँ पर आपको एक नीट और क्लीन लुक इस wash basin से मिल पाता है। और जहां तक बात आती है इन wash basin को क्लीनिंग करने की, तो यहाँ पर क्लीनिंग की भी ज्यादा दिक्कत नहीं होती है। देखिए दोस्तों, ये जो under counter wash basin है इनका सीधा सीधा कंपटीशन जो है वो table top mounted wash basin से होता है। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो इसके बारे में हमने एक सेपरेट वीडियो बना के रखी है। आई बटन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर इन दोनों का डिटेल कंपैरिजन देख सकते हो। पर फिलहाल अगर हम बात करें तो अंडर काउंटर जो wash basin होते हैं उनका कॉस्ट जो है table top mounted wash basin से कम होता है। बात करें अगर हम डिसएडवांटेज की तो यहाँ पर under counter wash basin में आपको table top mounted wash basin इतनी वैरायटी डिजाइन में नहीं मिलती है। दूसरी चीज यहाँ पर यह आ जाती है कि इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो है वो बहुत ही डिफिकल्ट होता है। तीसरा डिसएडवांटेज ये आ जाता है कि बेसिन के नीचे अगर आपको स्टोरेज के लिए कोई स्पेस बनाना है, यानी कि वैनिटी के लिए आपको स्पेस बहुत ही कम मिल पाती है। तो ये कुछ बेसिक डिसएडवांटेज जो है वो under counter wash basin के साथ आते हैं। अब सबसे आखिर में बात करते हैं corner wash basin की। अब ये जो corner wash basin है जहां पर जगह बहुत ही कम है, यानी कि स्पेस बहुत ही कम मिल रहा है और आपको दो वॉल का सपोर्ट लेना है, तो उस जगह पर आप जो है corner wash basin को लगवा सकते हैं। अब यहाँ पर इसका एडवांटेज ये है कि कम जगह में आप इसे फिट कर सकते हो। wash basin के टाइप देखने के बाद बारी आती है मटेरियल की। तो यहाँ पर wash basin के लिए आपको अलग अलग प्रकार का मटेरियल जो है वो अवेलेबल होता है, जैसे कि सिरेमिक, प्लास्टिक, मेटल, स्टोन। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा अगर किसी चीज से wash basin को बनवाया जाता है तो वो है सिरेमिक, जो कि एक बेस्ट मटेरियल माना जाता है आपके wash basin के लिए। ये जो सिरेमिक से बने हुए wash basin होते हैं इनके कुछ एडवांटेज होते हैं, जैसे कि सबसे पहली चीज, ये ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं होते हैं। दूसरी चीज, ये अच्छे खासे ड्यूरेबल होते हैं, इस वजह से आपको सालों साल तक कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है। और सिरेमिक से बने हुए wash basin को क्लीन करना और मेंटेन रखना बहुत ही आसान होता है। इसी वजह से सिरेमिक एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है आपके wash basin के लिए। और रही बात wash basin के शेप की, तो यहां पर आपको रेक्टेंगल, राउंड, ओवल, ट्रायंगल इस तरह के शेप जो है वो wash basin में मिल पाते हैं। पर यहां पर सबसे ज्यादा ओवल शेप और रेक्टेंगल शेप का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये लेंथ में ज्यादा होते हैं पर विड्थ में कम होते हैं। इस वजह से आपका स्पेस जो है वो कम एक्वायर करते हैं और इस्तेमाल में आसान होते हैं। तो इसी वजह से wash basin को फाइनल करते समय आपको आपकी जो स्पेस है उसे कंसिडर करना बहुत ही जरूरी होता है। अब ये wash basin आपको अलग-अलग साइजेस में अवेलेबल होते हैं, पर जहां तक बात आती है सबसे कॉमन साइज जो इस्तेमाल की जाती है वो है 18 इंच बाय 12 इंच। इस साइज को आप एक मीडियम wash basin size मान सकते हो। और जब भी आप अपने घर के लिए wash basin लेने वाले होते हो, ऐसे वक्त में ब्रांडेड और अच्छे क्वालिटी का wash basin लेने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर आप पैसे बचाने के चक्कर में सस्ते और घटिया क्वालिटी के wash basin लोगे तो आगे चल के उनमें आपको इस तरह की बारीक हेयर लाइन क्रैक जो है वो दिखाई दे सकती है और उनका कलर जो है वो आगे चल के डल हो जाता है। तो आप अपने घर के लिए कौन सा wash basin लगवाना पसंद करोगे, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।